आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। India vs West Indies ODI series, जो इंडिया 2-0 से जीत चुका है, सिर्फ एक मैच होना बाकी है। इंडिया ने दोनों ओडीआई मैचेस में जीत हासिल की अगेंस्ट वेस्ट इंडीज। ये रोहित शर्मा का पहला ओडीआई सीरीज विन है as a permanent captain. Players like Dhawan, KL, Ruturaj ने मिस किया first ODI due to Covid और बस सेकेंड ओडीआई में केएल राहुल ने खेला। अगर पॉजिटिव पॉइंट की बात करूं from India, that is absolutely bowling. दोनों ओडीआई मैचेस में बॉलिंग ही मेन रीजन रहा जीत के लिए। फर्स्ट ओडीआई में वॉशिंगटन ने तीन विकेट लिया, काफ़ी टाइम के बाद उन्होंने कमबैक किया और यूजी चहल ने बढ़िया कमबैक किया चार विकेट लेकर with Prasidh Krishna two. Second ODI में प्रसिद्ध कृष्णा ने चार विकेट लिया, excellent bowling from young person. ये बॉलिंग लाइनअप में कोई सीनियर बॉलर्स नहीं लाइक बुमराह और Shami. It is all young bowling unit. Giving chances to Deepak Hooda was one of the nicest thing. Still we need to see the better side from him. अगर मैं drawback की बात करूं which has let us down is batting. Yes, batting has become a problem in the team. First ODI में रोहित छोड़ के Ishan, Kohli, Pant really didn't justify the score as per the target. Second ODI में इंडिया ने सिर्फ 237 किया, which is really very less. India का टॉप ऑर्डर से लेके मिडल ऑर्डर ने अच्छा बैटिंग नहीं किया। सूर्या ने बस 64 रन स्कोर किया, बाकी सारे बैट्समैन चीपली आउट हुए। इंडिया की टॉप ऑर्डर हमेशा ही काफ़ी रिलायबल रही है। रेस्पॉन्सिबिलिटी टॉप ऑर्डर पे ही होती थी, लाइक रोहित, विराट, धवन मैच जिताया करते थे। अभी टॉप ऑर्डर अच्छा नहीं खेल रही तो मिडल ऑर्डर को एक अच्छा पार्टनरशिप करके रेस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी। Surya is very promising player but we need more support. West Indies की बॉलिंग बहुत ही अच्छी रही, बैटिंग में ही उनका प्रॉब्लम है, अच्छा पार्टनरशिप नहीं। They need to play and stand for 50 overs, जो नहीं हो पाया। अभी एक लास्ट मैच बचा है, फिर उसके बाद T twenty series. Dhawan might be playing third ODI. Let's hope कि थर्ड ओडीआई में एक अच्छा बैटिंग देखने मिले इंडिया से। और आईपीएल ऑक्शन भी पास है, तो मुझे कमेंट में ये ज़रूर बताना कि आपके हिसाब से which is that player who is going to bag more money in the auction. So that's it दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना आपने नहीं किया है तो। मिलते हैं जल्द नए वीडियो में।